पवन के FANS को मिला सबसे बड़ा चैलेंज, वो भी किससे? खेसारी लाल यादव के फैन से। जी हाँ, खेसारी लाल यादव का गाना मिलता है मरद हमके भुलाए गेलू। जी हाँ, ये गाना बहुत ही सुपरहिट है, नो डाउट गाना अच्छा है और खेसारी और चांदनी सिंह की जोड़ी भी इसमें बहुत अच्छी है, गाने के बोल भी अच्छे हैं, तो गाना हिट है। 343 मिलियन व्यूज़ कुछ कहने के लिए होता है, इतने जल्दी किसी को ये व्यूज़ हासिल नहीं होता। लेकिन अब हम आपको एक और बात बता दें, इससे भी बड़ा एक गाना है, इससे बड़ा एक गाना है, उस गाने का नाम है पांडे जी का बेटा। और फिर पांडे जी का बेटा से भी बड़ा एक गाना है, उस गाने का नाम है हेलो कौन। जी हाँ, आप कहेंगे हेलो कौन तो हिंदी में गाया गया है, लेकिन फिर इसे हम भोजपुरी में क्यों गिनती करते हैं? क्योंकि इसे रितेश पांडे ने गाया है और रितेश पांडे भोजपुरी स्टार हैं और ज़्यादातर गाने वो भोजपुरी में ही गाते हैं। बहुत कम, पहली बार यूँ कह लें कि उन्होंने हिंदी में आजमाइश की है, लेकिन इसे हमेशा भोजपुरिया गाना ही कहा जाता है, कभी हिंदी गाना इसे कहा ही नहीं गया। ये भोजपुरी इतिहास का पहला गाना है ऐसा कि किसी सिंगर ने बहुत कम समय में, बहुत ही कम समय में इसे 500 मिलियन क्रॉस किया और हमें इसे और ज़्यादा बढ़ाना। लेकिन इन सब गानों को छोड़ दें तो पवन का लॉलीपॉप लागेलू, छलकत बा हमरो जवनिया, राते दिया बुता के, ये सारे गाने माइलस्टोन माने जाते हैं। इन गानों को हर एक शादी ब्याह में बजाया जाता है। हाँ, कुछ गाने ऐसे हैं जो इसको कंपटीशन दिए और आगे बढ़ गए हैं। उन्हीं में से एक गाना है मिलते मरद हमके भुलाए गेलू। वैसे मिलते मरद हमके भुलाए गेलू चौथे पायदान पर है और तीसरे पायदान पे है रात दिया बुता के पिया क्या क्या किया। जी हाँ, ये गाना काफ़ी अच्छा, अच्छे तरीके से लगभग एक महीने के अंदर ही बहुत ही बेहतरीन ढंग से आगे बढ़ा और इसने पछाड़ दिया है मिलते मरद हमके भुलाए गेलू को। इस गाने की क्वालिटी आप सभी जानते हैं, गाना बहुत ही अच्छा है, पिक्चराइजेशन भी अच्छी है और इसमें जो जोड़ी है, इसमें जो जोड़ी है वो भी सबकी प्यारी है, आम्रपाली और पवन सिंह की। लेकिन हम बात क्या कहना चाहते हैं, बात हम यहाँ ये कहना चाहते हैं कि छलकत बा हमरो जवनिया ए राजा पांचवें पायदान पे है और अब खेसारी लाल यादव के FANS जुट गए हैं अपने स्टार के, यानी अपने भगवान खेसारी लाल यादव के गाने को दूसरे पायदान पे पहुंचाने के लिए। अब आप ये कहेंगे दूसरे पायदान पे तो पांडे जी का बेटा है। जी हाँ, पांडे जी का बेटा को इसलिए अगर ये दूसरे पायदान पर जाएगा तो तीसरे पायदान पर कौन है? तीसरे पायदान पर पवन का गाना है। पवन का गाना है रात दिया बुता के पिया क्या क्या किया। और अब दूसरे पायदान पे है प्रदीप पांडे चिंटू का गाना। ये गाना प्रदीप पांडे चिंटू का कम।
खेसारी के दुश्मन NO 1 का सबसे ज़्यादा है। खेसारी लाल यादव अगर PRADEEPPANDEYCHINTU और पवन सिंह को पछाड़ देते हैं तो वो सेकेंड पायदान पर हो जाएंगे। रही बात रितेश पांडे को पछाड़ने की, तो भाई वो आज नहीं कल, कल नहीं परसों, परसों नहीं नरसों, किसी न किसी दिन नामुमकिन सा बना रिकॉर्ड ज़रूर तोड़ेंगे, क्योंकि उनकी फ़ैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है। लेकिन फ़िलहाल हम आपको बता दें कि इस गाने का रिकॉर्ड, हेलो कौन का रिकॉर्ड तोड़ना खाने की बात नहीं। ये गाना हिंदी में है, सभी को समझ में आ रहा है, इसलिए सभी भाषा भाषी इसे देख रहे हैं और इसलिए ये गाना बड़ी तेज़ी से भी आगे बढ़ रहा है। अब बात यहाँ ये भी उठती है कि खेसारी लाल यादव के FANS जो मुहिम चला रहे हैं, क्या वही मुहिम अब पवन सिंह के FANS चलाएंगे और अपने गाने छलकत बा हमरो जवनिया और राते दिया बुता को और भी ज़्यादा ऊपर पायदान पे, यानी कि फर्स्ट या सेकंड पायदान पर लाएंगे? वो तो इनके ऊपर है, लेकिन यहाँ दिया गया चैलेंज एक्सेप्ट करने लायक है, क्योंकि पवन की भी फ़ैन फॉलोइंग किसी से छुपी नहीं है। इसलिए पवन के FANS रेडी हो जाएं और अगर अपने स्टार यानी कि अपने भगवान पवन सिंह को भाई ऊपर और ऊपर दूसरे पहले पायदान पर लाना है तो फिर जुट जाएं रात दिया बुता से के लिए भी और छलकत बा हमरो जवनिया के लिए भी। ये दोनों गाना 300-300 मिलियन क्रॉस कर चुके हैं, तो आप समझ सकते हैं कि आपको क्या करना है। गाने के व्यूज़ बढ़ाने हैं और जल्द से जल्द इन गानों को और भी ऊपरी पायदान पर लाना है। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।